हेलो फ्रेंग्स मैंनों सदर्फ आप देख रहे हैं अलाइफ 24 नियूज बिग बोस क्यारा विकिंग के बार में सल्मान के साथ बिग बोस के घर में पहुचे कपिल शर्मा और की घरवालों से बाच्चित तो वही सल्मान इस बार अर्शी खाई के पक्ष में नजर आए आएगे देखते हैं बिग बोस के घर में और क्या क्या हुआ लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देखते रहें ये बिग बोस के दर्शकों के लिए उनके चहीत तर्मान खर फेर से हाजिर हैं इस एपिसोड में देख सकते हैं कि बिनाफ्षा सुना वाला और अकास जदलानी के बीच भयंकर लड़ाई होती है प्रियांग कट घरे में आखड़े होते हैं प्रियांग को कट घरे में बुलाया जाता है और वह पुनीश पर आरूप लगाने लगते हैं जिसमें बाकी घरवाले अंदोलित हो जाते हैं अर्शी हीना पर आरूप लगाती कि वह घर में जगड़ा लगाती हैं विकास कहता है कि बेनाफशा को या तो सलमान या फिर बिग बॉस से शिकायत करनी चाहिए थी सलमान कहते हैं कि पुरानी बातों को याद करना और उन पर लड़ना गलत बात है बेनाफशा और अकाश एक दूसरे से माफी मांगते हैं वही घरवालों को उस शक्स के कट haut पर नि शादवाना होता है जिससे में नापसंद करते हैं अकाश प्लयांग शर्मा को तो रशीकान हीना को निशाना बनाती अकाश कपिल के लिए एक पैंग पैंग रेप फि काते हैं तो वही कपिल और सल्मान फिर एक साथ आते हैं कपिल शर्वा और सल्मान दोनु एक साथ स्टेज पर होते हैं और सल्मान की हिंदी में कही बातों को अंग्रीजी में ट्रांसलेट करने की कोशिच करते हैं जिसमें दर्शकों को खूब मनुरंजन होता है जिसमें दर्शकों का खूब मनुरंजन होता है लगातार आपड़ेट रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें और देखते रहें बिग बॉस की और लेटेस्ट घबर